दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है adobe premiere pro के एक नए एपिसोड के अंदर, और जिसके अंदर हम जानेंगे किस तरीके से हम premiere pro के अंदर अपने Gaming Videos को एडिट कर सकते हैं बहुत ही सिंपल और आसान तरीक़ों से। तो चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले हमने क्या है, एक ब्लैंक सीक्वेंस ओपन कर दिया है यहाँ पे स्क्रीन पे, तो ये पूरा स्क्रीन ब्लैंक दिखा रहा है। तो अब सबसे पहले हमें करना क्या है कि हमें लाइब्रेरी के अंदर से कुछ इनपुट्स लेने हैं, वीडियोस लेने हैं जो हमें एडिट करने हैं। तो ये मैंने मीडिया ब्राउज़र्स के अंदर यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं जहाँ भी वो आपके वीडियोस पड़े हैं, रिकॉर्ड किए हुए हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपको कौन सा चाहिए। इसके बाद सिंपल सा आपको कुछ नहीं करना है, आपको जो वीडियो चाहिए एडिट करना है वो यहाँ पे आप इंपोर्ट कर लीजिए। जैसे मुझे ये करना है तो मैं इसको इंपोर्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे ये मैंने इंपोर्ट कर दिया है यहाँ पे, और ये मेरी टाइमलाइन भी आ चुकी है। तो मैं इस टाइमलाइन को थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ अभी। इसके बाद आप देखोगे आपकी ये बहुत सारी चीज़ें आपको नज़र आएंगी। अब मेरी इसके अंदर से मुझे दो साउंड दिख रही है, एक जो मैंने माइक से रिकॉर्ड की थी और दूसरा जो मुझे इंटरनल ऑडियो से मिली थी। तो मुझे सबसे पहले चाहिए ये कि मैं जो मैंने माइक से रिकॉर्ड की थी वो साउंड मुझे चाहिए ही नहीं। तो इसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, इसके ऊपर राइट क्लिक करके इसको अनलिंक कर देता हूँ पहले, और जो साउंड है, जो नीचे वाली साउंड है वो मेरी माइक की थी, तो मैं इसको डिलीट कर लेता हूँ। उसके बाद क्या करूँगा, इन दोनों को वापस सेलेक्ट करके इनको मैं लिंक कर लेता हूँ। तो ये हो गया। अब क्या होगा कि मैं इनको एक साथ यूज़ कर सकता हूँ। तो अभी इसको करते हैं प्ले करके, तो एकदम ये सही से काम कर रही है। तो अभी मुझे सबसे पहले इसको कटिंग करनी है। तो कटिंग के लिए मैं इस रेजर टूल का इस्तेमाल करूँगा। आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में यहाँ पे ये टूल बार के अंदर रेजर टूल से मैं इनको जहाँ जहाँ से मुझे कटिंग करनी है वो सब जगह से मैं कटिंग कर दूंगा। और उसके बाद फाइनली दोस्तों हमने पूरी कटिंग कर दी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, और सब कुछ कटिंग कर लिया हमने यहाँ पे। और अभी हमें करना क्या है, आप देख सकते हैं अगर आपको कलर ग्रेडिंग करनी तो यहाँ से कर सकते हैं। राइट साइड में आपको यहाँ पे लुमेट्रिक कलर के ऑप्शन दिखाई देंगे, उसके अंदर आप क्लिप को सिलेक्ट करके कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं। यहाँ पे शेडो, एक्सपोजर, कॉन्ट्रास्ट, जो भी आपको ब्लैक एंड वाइट जिसको भी आपको ऊपर नीचे करना है वो यहाँ सब कुछ यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं, कस्टमाइज कर सकते हैं।
तो ये इसके बाद आपको करना क्या है कि जो हमारे एक जो न्यू स्टेप है और नेक्स्ट स्टेप में हमें करना क्या है, वॉइस ओवर देना। वॉइस ओवर हम कैसे दे सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे की ओर ऑडियो सेटिंग्स के अंदर ही एक माइक का ऑप्शन दे रखा है। यहाँ से हम चूज़ कर सकते हैं कौन से माइक को हमें यूज़ करना है, जिससे कि हमें आसानी हो कि जी किससे हमें ऑडियो के अंदर इनपुट करना है। तो इसके लिए क्या करना है, इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और आपको ऑडियो इनपुट्स के लिए आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ये तब काम आएगा जब आपके पास बहुत सारे माइक्रोफोन्स है, चाहे आपने ईयरफोन लगा रखा है या फिर और कुछ चीज़ें भी ऐड करके रखी है, तो उस केस में ये आपके लिए बेनिफिट साबित होगी। तो इसके अंदर आपको वॉइस ओवर रिकॉर्ड सेटिंग के अंदर जाना है और यहाँ से जैसे मुझे इस ऑडियो को नहीं चाहिए, ये क्या इसके अंदर ज़्यादा नॉइस आती है, तो मैं यहाँ पे ये माइक्रोफोन एनवीडिया का आर टी एक्स वॉइस सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके अंदर ये मैंने इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है, किस तरीके से आप वीडियो के अंदर से ही रिकॉर्डिंग के टाइम ही रिमूव कर सकते हैं बैकग्राउंड नॉइस को, और ये बहुत ही अच्छे शानदार तरीके से ए आई वॉइस रिमूवर है, तो आपको इसको यूज़ करना चाहिए। वो वीडियो मैंने आई बटन में दे दिया है, तो वह भी आप चेकआउट कर सकते हैं। उसको आप ऑन करने के बाद आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ये सब सेट कर दिया है। और अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे ऑडियो को रिकॉर्ड करेंगे और उसके बाद हम मिलते हैं वापस से। सो गाइस, मैंने वॉइस ओवर को दे दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पूरा पूरा वॉइस ओवर यहाँ पे नीचे बता रहा है आपको। मैंने पूरा यूज़ कर लिया है वॉइस ओवर को और मैंने एक क्लिप को म्यूट कर दिया, तो इसको अनम्यूट कर लेते हैं हम वापस से। अब हमें क्या करना है कि अगर आपके वॉइस ओवर को आप सुनना चाहे तो एक बार सुन लीजिए। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं कि उसको आप चेक कर सकते हैं कि उसकी क्वालिटी कैसी है। तो मैंने कुछ प्रीसेट्स बना के रखे हैं वॉइस के लिए, तो वो मैं यहाँ पे अप्लाई कर दूँगा क्लिप्स पे। ये कुछ ऑडियो प्रीसेट जो मैंने बनाए हैं, अगर आपको भी चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं इसको अपलोड कर दूंगा ताकि आप इसको डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं अपने वीडियोस के अंदर। तो ये मैंने कर दिया। दूसरी बात, यहाँ पे जैसे जो मेन ऑडियो है इंटरनल गेम की, वो काफ़ी ज़्यादा लाउड है, तो मैं क्या करूँगा उसको मैं कम कर दूँगा। तो आप यहाँ से भी कम कर सकते हैं इसको करके ऐसे, यहाँ पे आप यहाँ पे जाके भी इसको कम कर सकते हैं, ऊपर इफेक्ट कंट्रोल के अंदर जाते हैं। तो इसको भी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको भी वहाँ तक लेके चला जाता हूँ। इसको मैं और कम कर लेता हूँ यहाँ से, इसको भी हम कम कर लेते हैं। तो अब हम चेक करते हैं कि किस तरीके से हमें ऑडियो दिख सुनाई देती है। सो गाइस, मैंने चेक कर दिया है कि इसकी ऑडियो बहुत ही अच्छी है और यहाँ पे अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है ऑडियो के अंदर भी हमें। तभी हमें कुछ नहीं करना। अगर आपको कुछ इसके ऊपर एडिटिंग करनी है और अलग से मान लीजिए कुछ क्लिप्स डालनी है या फिर कोई टेक्स्ट वगैरह ऐड करना, तो आप ये टेक्स्ट बार से यूज़ कर सकते हैं, या फिर इसके अंदर भी जो इफेक्ट्स के ऑप्शन है वो यहाँ से आप सब कुछ लेके यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे अभी कुछ यूज़ करना है नहीं इसके अंदर, मैं सिंपल सा इसको एक्सपोर्ट करूँगा और इसको मैं यूज़ कर सकता हूँ अपने यूट्यूब वीडियोस के लिए, क्योंकि बहुत सारे वीडियोस हमें बनाने होते हैं तो ज़्यादा आप एडिटिंग के लिए पहले से प्रीसेट्स बना के रखिए तो आपको आसानी होगी, बार-बार कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हम एक्सपोर्ट के लिए क्या कर सकते हैं कि इसको पहले इन और आउट में कर लेता हूँ। जो हम क्या करेंगे यहाँ से मार्क इन मार्क आउट से ही करेंगे। ये मैं सिलेक्ट कर दिया और यहाँ से मैं ये मार्क आउट कर लेता हूँ। इसके बाद आप कंट्रोल एम करके एक्सपोर्ट पे जा सकते हैं, या फिर यहाँ पे जो ऊपर देख सकते हैं एडिट के पास ये एक्सपोर्ट का ऑप्शन है, यहाँ पे जाके देख सकते हैं। दूसरी चीज़, यहाँ पे आप पहले सीक्वेंस का नाम दे सकते हैं कि आप इसके अंदर क्या बताना है, वीडियो फाइल का क्या नाम रखना चाहते हैं वो दे सकते हैं। जैसे मैं नाम दे देता हूँ, ये मैंने नाम दे दिया है यहाँ पे। और इसके बाद आप क्या कर सकते हैं कि आपकी कौन सी क्वालिटी के अंदर या आपको चाहते हैं जो भी एक्सपोर्ट आप चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने रिकॉर्ड 4K में किया तो मैं 4K के अंदर ही इसको एक्सपोर्ट करूँगा। और फॉर्मेट आप यही रहने दीजिए, एंटायर सोर्स करना है या फिर इन आउट जो हमने बनाए थे सोर्स के लिए, तो मैं इन आउट को चूज़ कर लेता हूँ। और इसके बाद आप सिंपल से एक्सपोर्ट पे जा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे ये एक्सपोर्टिंग शुरू हो चुकी है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा दोस्तों, और, और भी ऐसे वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वॉइस ओवर कैसे देना है और भी टिप्स मैं जो adobe premiere pro के लिए है वो मैं आपके लिए लेके आने वाला हूँ, तो आप हमारे साथ बने रहिए। और अगर आपको कोई premiere pro से संबंधित कोई प्रॉब्लम या इशू है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसको फिक्स करने की कोशिश करूँगा। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो के अंदर।